प्रेम से बोलो प्यारयो धननकाय जी प्रमात्मा की कृपा से हमारे भाग्य में आ रही है और सेवा कैसी भी हो वो छोटी नहीं होती बस भाव मन के सेवा के हों ये तनमंधन जो है हमारा इस परमात्मा ने दिया है और अगर इसको किसी तरह भी इसका सद्दुप्योग करते हुए हम मानफता के परुपकार के आर्टिफिशली हमें कोई एफट नहीं डालना पड़ता वो सहज भाव वाली बात आ जाती है कि सेवा में फिर एक ये दिखावा नहीं रहता वो सहज भाव आ जाता है मन में तो हमारे काफी भार ऐसी अवस्थाएं आती रहती है कि कभी कोई अवस्था आती है कभी हम ठीक बैठे हैं अचानक से उदास हो गए अचानक से फिर खुश हो गए या कैसी भी मन की जब अवस्ता हो उससे फिर विपरीद भावनाएं भी हमारे अंदर कभी आ जाती हैं तो वो विपरीद भावना भी जब आ गई तो कैसे उस तरह वो बात हो कि अगर कोई negative thought हमारे अंदर आ भी रहा है तो जैसे एक पाउं में कांटा लगने वाली बात होती है वो कांटा हम नहीं चाहते कि जादा देर हमको चुभा रहे ताकि हमें तकलीव पड़े हमारी कोशिश रहती है कि उसी समय वो कांटे को निकाल के दूर किया जाए ऐसे ही जो कोई भी विपरीद सोच हमा परमपिता परमात्मा इस मालिक का इंदरंकार का आस्रा लेते हुए कि ये खयाल भी जहां आ रहे हैं खुद को भी परिशानी दे रहे हैं और जिसके लिए ये खयाल आ रहे हैं वो अगर खयाल करम में तबदील हो जाएं तो उसको भी आगे नुकसान होगा तो कैसे ये इस कि हमें जहां शुरुवात अपने आप से करनी है वो जो मन की अवस्ता है हमारी जैसे इधर बहुत युगों-युगों से आते रहे हैं और बहुत कुछ सिखा के जाते हैं तो ऐसे ही ये ज्यानिश्वर जी की भी वो कहानी हरेक ने सुनी होगी कि कैसे एक मा अपने बच्चे को उनके पास लेके आती है और कहती है वो बिमार है तो वो बच्चे को देखके कहते हैं कि अगले दिन लेके आईएगा कल लेके आईएगा तो जब अगला दिन हो जाता है और फिर से वो मा अपना बच्चा उनके पास ले जाती है तो वो उनको बच्चे को कहते हैं कि तुम स्वस्थ हो जाओगे अगर गुड़ खाना चोड़ दो तो ये मा के खयाल में आता है कि क्यूं इस बच्चे को अगर इतना ही समझाना था कि ये गुड़ को छोड़ देगा तो तब ये ठीक हो जाएगी तो उन्होंने आगे से ये बात समझाते हुए कहा कि यदी कल आप आजातें तो मेरे कक्षमे में अपने सामने गुड़ की धाली रख के बैठा था फिर मैं कैसे उस मूझ से उस बालक को बोल सकता था कि गुर्ण नहीं खाना जबकि मैं खुद उस गुर्ण का सेवन कर रहा था तो कैसे संतों ने पहले खुद अपने कर्मों में सब एक अच्छी बातें ढाली हैं और फिर उसका प्रचार किया है आगे फिर वही संत आगे ऐसे भी समझाते हैं कि हमने कुछ पाल लिया है जैसे मीरा बाई जी भी कहते थे कि ये पाया जा सकता है ये प्रभु परमात्मा कैसे हम अगर एक एक चीज को संतों की ये बात समझ ले तो हमारे जीवन में वाके ही फिर ये जो हाला जो भी हो ये उथल पुथल नहीं होती एक ये शान्ती का एहसास ये कामनेस ये पीस वाली बात है ये जो भी चीज है ये इस परमात्मा की ही है तो जब हम इस परमात्मा से ही जुड़ जाते हैं ये ब्रहम ज्यान की दाद प्राप करके तो फिर सब स्थिती हमको इस मालिक के मुताविक लगती है तो कैसे फिर हम जहां वो बैलिंस की बात करते हैं कि ये ग्यान और करम का जो balance है तो वो सिरफ दो पंग वाली बात जैसे एक चिडिया के एक पक्षी के होते हैं ये ग्यान भी तब तक ही हमारे एक फाइदे के लिए हमारे को एक उससे वरदान रूप में है जब तक हम उसको करम में नहीं डालेंगे तो वो किसी काम का नहीं रहेगा हमारे लिए तो ये बहुत ही जरूरी है कि ग्यान अगर प्राप्त कर भी लिया मालक से नाता जुड़ गया अपनी पहचान हो गई तो साथ ही साथ हमारे जीवन में भी ये ग्यान का जहलक रहे हमेशा हमारे करम में, हमारी सोच में, हमारे बोलों में बोलों में भी फिर मधुरता आ जाएगी हम कड़वे वचन नहीं बोलेंगे फिर हम अतने दिल में सिरफ वो प्रेम रखेंगे हम ये नहीं सोचेंगे कि कैसे ये मन जो है ये एक ही मन है पर कभी ये इतने सारे रंगों का इसमें एक रहता है दिखाना ये कभी एक मोम की तरह भी बन जाता है कभी पत्थर की तरह भी बन जाता है ये दिल की अंदर कभी नफरत भी आ जाती है और दिल में कभी प्यार भी आ जाता है तो ये जब जब भी ऐसा हुआ है कि हम अपने मन को ये कड़वा नीम की तरह बना लेते हैं तो हमें उस समय खुद भी वो बेचैनी रहती है और इसी मन में जब हमने ऐसे विचार भर लिये कि हर एक से प्यार करना है वो मिश्री वाली बात कि वो मीठा अपना मन करके सबसे पहले सुकून भी हम को ही मिलेगा और फिर हम वो सुकून हर एक तक अपनी भावनाओं द्वारा पहुच जाएंगे तो कैसे हम हर पल यही एक कार्य में लगें कि हमने जहां अपनी पहचान करनी है इस परमपिता परमात्मा इस मालिक का जो ग्यान है जो हो सकता है जो पाया है उसको एक अपनी जीवन के पल पल में ढाल लें और ये पिर ऐसा एक कीमती जो हमें अन्मोलक वस्तु मिली है तो वो वस्तु को हमने कैसे हर एक तक जहां पहुचाना है साथ ही हमें ये फिर याद रहेगा कि हमें मन पे भी कैसे काबू रखना है हर स्तिती में हमने अपने आपको कैसे ढाल लेना है कैसे हमें फिर अपने जीवन में कुछ एक past की present की या future की हमें वो फिर चिंता नहीं रहती क्योंकि यही था जो past में भी है यही present में भी है इसी ने हमारे साथ आगे future में भी होना है और जब हम नहीं होंगे तो भी इसने रहना है क्योंकि इसका तो ना कोई शुरुवात थी ना अंत है तो इससे जुड़ी हुई कोई भी चीज एक-एक मनुश्य जिसके अंदर इसका वास है तो वो जब तक हम ये सोचेंगे कि इस निरंकार के साथ हम जुड़े हुए हैं तब तक ही हम एक अपने आपको भैतर बनाने की कोशिश कर सकेंगे कैसे फिर हम ये दिमाग से निकाल पाएंगे कि जो बीद गया उसकी चिंता तो हमने नहीं करनी जो इस समय हाथ में हैं उसको बहतर कैसे बना सकते हैं और आगे एक कैसे अपने आपका एक अपना best versions of ourselves हम कैसे वो और बन सकते हैं तो दातार किर्पा करे सभी पे कि यहाँ जो जिस भाव से भी आए हैं सत्संग में समागम पे तो भाव हर एक का ये मन में एक कैसे हम अपने लिए भी ये खुद पहले तो इनसान कहलाने लायक बन जाएं चाहे ये शरीर हमारा इनसान का है पर हमारे ये व्यवार क्या इनसानों वाला बन गया है क्या हम हर एक से उस तरह उसको अपना मान के उसके साथ पेश आते हैं क्या हमारे दिल में हर एक के लिए बराबर वो प्यार है बिना किसी बायस के क्या हमारे को एक ऐसी बातें दूसरों से करनी अच्छी लगती है जिससे हम कुछ अच्छी कोई गुण ग्रहन कर सकें या फिर हमारा ध्यान यहीं लगा रहता है कि किसी से मिलेंगे तो और लोगों की बुराई करेंगे या कोई नुकसान करने वाली बात करेंगे तो ये चुनाव हमारा है कि कैसे हम अपने जीवन को चलाना चाहेंगे अगर सुधरना है अगर अच्छे मार्क पे इस सत्य के साथ जुड़ना है तो वो भी ब्रहम ग्यान के दुवारा किया जा सकता है और अगर ये च्छन भंगुर दुनिया में एक जूट का ही सहारा लेते हुए सिरफ ये चकाचौन में ही रह जाना है तो वो भी हम कर सकते हैं पर बात यही है कि इतनी कीमती जिंदगी जो मिली है उसको फिर हम ये कौड़ी के जैसे गवा देंगे या हीरे के जैसे अपने जीवन को चमका लेंगे तो दातार सभी पे किरपा करें कि हम एक प्रोग्रेस जिसको कहते हैं एक मनुश्य के लिए एक साइंटिफिक वे में तो दुनिया में बहुत हो रहा है पर अपने मन के अंदर जो हमने एक अपने आपको भैतर करते का अगर चुनाफ किया है तो उसको दातार किरपा करें कि हम सचमुच उस मार्क पे ही रहें हम सचमुच अपने आपको जहां पल-पल ये समझें कि दुनिया में शायद हमसे बुरा कोई नहीं होगा इसलिए हमें अपने सुधार पे ही फोकस करना है और दूसरों की कमियाना देखते हुए उनसे जितने भी अच्छे गुण लिये जाएं उसको ग्रहन कर लें साथ संगत जी धाननकार जी